गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to online class class first subject Hindi. देखिए चैप्टर टू है आपका, होशियार कौन, चैप्टर का नेम है। इसके बड़े मीनिंग मैंने आपको भेज दिए थे। अब देखिए इस चैप्टर को ध्यान से पढ़ना मैं। देखो, प्रणव अपनी कक्षा में सबसे अधिक होशियार था। देखिए ये एक जो कहानी है, ये एक लड़का है प्रणव, उसके ऊपर है। देखिए तो उसमें एक लड़का है प्रणव जो अपनी कक्षा में सबसे अधिक होशियार था क्लास में, इसलिए सभी अध्यापक उससे बहुत प्यार करते थे। तो जित इसलिए सभी अध्यापक जितने भी टीचर थे स्कूल के, उससे बहुत प्यार करते थे और उसकी बहुत प्रशंसा करते थे। प्रशंसा यानी उसकी तारीफ़, बड़ाई, और उसकी तारीफ़ भी करते थे। प्रणव की इतनी प्रशंसा होते देख, प्रणव की इतनी तारीफ़ होती थी तो इस प्रशंसा को देखते हुए कक्षा के कुछ छात्र उससे ईर्ष्या करते थे। जो कक्षा के जो क्लास में उसके कुछ छात्र थे, छात्र थे जो साथी थे, मित्र उसके, तो उससे ईर्ष्या करते थे, यानी जलन करते थे, उससे जलते थे। वे उससे बात भी नहीं करते थे, जलन के कारण वो उससे भी बात नहीं करते थे प्रणव से। तो एक दिन वैभव ने अपने अध्यापक से पूछा, एक लड़का है वैभव, क्लास में क्लासमेट है उसका साथी। तो एक दिन वैभव ने अपने अध्यापक से पूछा, गुरुजी प्रणव में ऐसी कौन सी विशेष बात है जो अन्य छात्रों में नहीं है? क्या हम होशियार नहीं हैं? आप सदैव प्रणव की ही प्रशंसा करते हैं, इसका मतलब है कि बाकी छात्र मूर्ख हैं। तो देखिए ये बात वैभव कहता है अपने टीचर से कि कि क्या हम होशियार नहीं हैं, आप सदैव प्रणव की प्रशंसा करते हो, इसका मतलब है कि बाकी छात्र मूर्ख हैं। वो उसको इस चीज़ का, इस चीज़ के बारे में वो गुरुजी से पूछता है कि आप केवल प्रणव की तारीफ़ करते रहते हो, उसी की बड़ाई, तो और जो बच्चे हैं क्लास के वो मूर्ख थोड़े ना हैं, और वो भी होशियार हैं। तो देखिए, तो देखिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, पहले हम इनको देख लेते हैं, फिर आगे आप पढ़ेंगे। जैसे देखिए कक्षा में सबसे अधिक होशियार कौन था, तो ये हमने यहाँ से यहाँ तक पढ़ा, तो प्रणव सबसे होशियार था। कक्षा में कुछ छात्र प्रणव से क्या करते थे? प्रेम की ईर्ष्या, ईर्ष्या करते थे, जलन। तो देखिए यहाँ से आगे, यह सुनकर अध्यापक हंसने लगे। कुछ सोचकर उन्होंने श्यामपट्ट पर एक रेखा खींच दी। श्यामपट्ट यानी ब्लैक बोर्ड पर, ब्लैक बोर्ड पर उन्होंने एक रेखा यानी एक लाइन खींच दी। फिर सभी छात्रों से बोले, जो छात्र इस रेखा को बिना कहीं से काटे छोटा कर देगा वही सबसे अधिक होशियार होगा। ये एक प्रश्न सा दे दिया उनके लिए क्वेश्चन कि इस लाइन को बिना हटाए।
देखिए, फिर सभी छात्रों से बोले, जो छात्र इस रेखा को बिना कहीं से काटे छोटा कर देगा वही सबसे अधिक होशियार होगा। तो देखिए, सभी छात्र एक दूसरे का मुँह देखने लगे। इस प्रश्न को जब पूछा टीचर जी ने, अध्यापक जी ने बच्चों से, तो सभी छात्र एक दूसरे का मुँह देखने लगे और चुपचाप बैठे रहे, किसी को नहीं आया प्रश्न। अध्यापक ने सभी छात्रों से कई बार कहा, लेकिन किसी भी छात्र को कुछ नहीं सूझ रहा था। सभी बैठे हुए यह सोच रहे थे कि रेखा को बिना काटे छोटा कैसे किया जा सकता है। अंत में अध्यापक ने प्रणव की ओर देखा। प्रणव अपनी सीट से उठा। उसने श्यामपट्ट यानी ब्लैक बोर्ड पर खींची रेखा के बराबर, यानी जो रेखा खींची थी पहले उस रेखा के बगल में ही बराबर में एक बड़ी रेखा खींच दी। जैसे टीचर जी ने ये वाली रेखा खींची थी तो उसने एक बड़ी वाली खींच दी। तो देखिए इन दोनों में फिर ये छोटी होगी कि नहीं होगी अपने आप बिना काटे हुए, तो खींच दी। अध्यापक सभी छात्रों से बोले, देखा पहली रेखा बिना कहीं से काटे अपने आप छोटी हो गई। शिकायत करने वाला छात्र लज्जित हो गया, यानी शर्मिंदा हो गया, उसे शर्म लगने लगी, शर्मिंदा हो गया। उस दिन के बाद उसने कभी भी अध्यापक से प्रणव की कोई शिकायत नहीं की। अब कक्षा में सभी छात्र प्रणव के मित्र बन गए, मित्र हैं, दोस्त बन गए उसके। देखिए इस चैप्टर को आपको केयरफुली पढ़ना है, ध्यानपूर्वक। देखिए जैसे अब इसमें दो क्वेश्चन यहाँ पे भी दिए हैं, जैसे अंत में अध्यापक ने किसकी ओर देखा, लास्ट में वैभव की तरफ ही तो देखा था कि प्रणव की तरफ, प्रणव की तरफ, क्योंकि पहले तो सभी बच्चों से पूछा तो, तो आया नहीं था वैभव था उनमें, तो बाद में प्रणव ने तो एक लाइन खींची थी तो प्रणव आ जाएगा। प्रणव ने श्यामपट्ट पर खींची रेखा के बराबर में कैसी रेखा खींच दी, बड़ी, एक बड़ी रेखा खींच दी थी, छोटी वाली टीचर जी ने खींची थी, अध्यापक जी ने, उसके बगल में उसने बड़ी वाली खींच दी तो इससे वो छोटी हो गई इस प्रकार। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बड़ी लिखना है। आपको ये जो चैप्टर टू है होशियार कौन वाला, केयरफुली पढ़ना पूरा ध्यानपूर्वक।